बंधुओं को नमस्कार। मेरा अपना मंत्रिमंडल में पदभार संभालने के बाद और मेरे पास दो मिनिस्ट्री है। दो मिनिस्ट्री का पदभार संभालने के बाद ऑफिशियली आज आपसे मिलने का मौका मिला। आज रिव्यू मीटिंग लिया मुख्यमंत्री पेमा खांडू जी और उप मुख्यमंत्री चाउना मेन जी और मिनिस्टर सोशल वेलफेयर और साथ में कई डिपार्टमेंट्स यहाँ अरुणाचल में संभाल रहे हैं। केंतो जिनी साहब जो मेरा लाइन मिनिस्ट्री संभाल रहे हैं वो भी मौजूद थे और रोदे बुई जी जो एडवाइज़र है डिपार्टमेंट का, जो सोशल वेलफेयर और बाकी और देख रहा है, सारा ऑफिसर्स के साथ रिव्यू मीटिंग लिया। ये मेरा अपना स्टेट भी है और मैं यहाँ का लोकसभा एमपी भी हूँ, इसलिए मुझे यहाँ का प्रॉब्लम, यहाँ का रिक्वायरमेंट सम, समझने में कोई मुश्किल नहीं है। इसलिए हम लोग ने एक घंटे का रिव्यू मीटिंग में कुछ समस्याओं का भी जिक्र किया और कुछ निर्णय भी किया है। सबसे पहले तो मेरा जो माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री है उससे 800 करोड़ से ज़्यादा पैसा हमने ऑलरेडी अरुणाचल प्रदेश को दे चुके हैं। 2019 में मैं जब यूथ अफेयर्स और स्पोर्ट्स मंत्री थे तब मेरे पास में एडिशनल चार्ज माइनॉरिटी अफेयर्स का भी था। तो एक तरीके से माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री में मैं काफ़ी सालों से देख रहा हूँ। एक तरीके से ये मेरा सेकंड टर्म जैसे ही है और इस बार फुल फ्लेज कैबिनेट मिनिस्टर होने के नाते जो प्रोग्राम्स, पॉलिसीज जो भी हम चलाएंगे, हमारा अरुणाचल प्रदेश को ध्यान में रखते हुए, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को ध्यान में रखते हुए और पूरा हिंदुस्तान के अंदर में छह माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ है उसका ध्यान में रखते हुए हम प्रोग्राम चलाने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, हमारा जो छह माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ है हमारा देश में, मुस्लिम, क्रिश्चियंस, बुद्धिस्ट, जैन, सिख और पारसी, ये छह कम्युनिटी को आगे ले जाने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी का सबका साथ सबका विकास मंत्र को ध्यान में रखते हुए छह कम्युनिटीज़ का बहुत सारा प्रोग्राम हम लोग चलाते हैं। उसका हिसाब से हमारा अरुणाचल प्रदेश में काफ़ी संख्या में माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ हैं। तो मैं आपके माध्यम से देशवासियों को बताना चाहता हूँ कि हमारा देश का जितना माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ है, उसको स्पेशल ध्यान में रखते हुए भारत सरकार बहुत सारा काम कर रहा है। कभी कभी गलतफहमी होता है कि हमारा देश में माइनॉरिटीज़ को ठीक से मदद नहीं मिलता है, जबकि मोदी जी प्रधानमंत्री बनने के बाद माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ के लिए जितना काम किया है, जितना स्कीम्स चला रहा है, उतना आज तक किसी सरकार ने, किसी प्रधानमंत्री जी ने नहीं, नहीं किया है। आज मोदी जी के नेतृत्व में इतना सारा काम चल रहा है, मैं मानता हूं कि हमारा माइनॉरिटी कम्युनिटीज बिल्कुल स्कीम्स को देखते हुए कह सकता है कि सचमुच मोदी जी सब समुदायों का ख्याल, ख्याल रखता है और सारा कम्युनिटीज का ध्यान रखता है और उसी हिसाब से स्कीम्स भी देते हैं। प्रधानमंत्री जन विकास योजना जो है, यहाँ अरुणाचल में काफ़ी सालों से चल रहा है। जैसे मैंने बताया, लगभग 840 करोड़ से ज़्यादा हमने पैसा दे चुका है और आज रिव्यू मीटिंग में स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से सारा फोटोग्राफ के साथ में दिखाया है। जितना भी स्कूल का बिल्डिंग्स बना है, मल्टीपर्पस हॉल्स बना है, स्किल डेवलपमेंट के लिए, बाकी डिपार्टमेंट के लिए जितना भी स्कीम सपोर्ट हम लोगों ने दिया है, वो सारे के सारे स्कीम्स देखने के बाद मैं ये कह सकता हूँ कि स्कीम्स का इम्प्लीमेंटेशन अच्छी तरीके से हुए हैं। फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट बहुत अच्छा से हुआ है। एक चीज़ का कमी जो दिखाई दिया वो है उस स्कीम का जियो टैगिंग जो है अभी पूरा नहीं हुआ है, यानी कि स्कीम जितना इम्प्लीमेंट हुआ है उसका प्रूफ के लिए भारत सरकार के पास उसका पूरा इंफॉर्मेशन रखने के लिए जियो टैगिंग का प्रावधान किया गया है। तो आज हमारे मौजूद में मुख्यमंत्री जी ने निर्देश किया है कि एक महीने के अंदर में सारा स्कीम्स जो माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री से सैंक्शन किया है, सारा स्कीम्स का जियो टैगिंग होना चाहिए, ताकि कोई भी आदमी किसी भी वक्त स्कीम्स के बारे में तुरंत लोकेशन कर सके और जानकारी प्राप्त कर सके।
स्कीम का प्रायोरिटी के हिसाब से एजुकेशन सेक्टर में सबसे ज़्यादा स्कीम्स अरुणाचल को मिला है। आज अरुणाचल स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से कुछ और रिक्वेस्ट आया है जो मैं आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहले कुछ ब्लॉक्स में माइनॉरिटी अफेयर्स का स्कीम्स इंप्लीमेंट नहीं कर पा रहा है, उसको पूरा करने के लिए रिलैक्सेशन का रिक्वेस्ट किया गया है। तो मैं आज यहाँ घोषणा भी किया है कि कुछ रिलैक्सेशन हम करेंगे ताकि पूरा अरुणाचल प्रदेश में मेरे माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्ट्री से जो भी स्कीम है हर एक ब्लॉक में और हर एक डिस्ट्रिक्ट में लागू कर सके, ऐसा हम रिलैक्सेशन करने वाले हैं। चाहे वो पॉपुलेशन क्राइटेरिया हो, चाहे वो ज्योग्राफिकल ज्यूरिसडिक्शन का क्राइटेरिया हो, हम रिलैक्स करेंगे। दूसरा, हमने कहा है कि हेल्थ सेक्टर को हम प्रायोरिटी देना चाहते हैं। हमारे दोनों मंत्री जी, केंतो जिनी जी और एडवाइजर युमतो बुई जी, अ, अ, हमारा रोदे बुई जी, दोनों ने भी सजेशन दिया है health sector, youth affair, sports में स्पोर्ट्स फैसिलिटीज क्रिएट करने में मेरा मिनिस्ट्री से भी पैसा दिया जाएगा। हेल्थ में जैसे हेल्थ हॉस्पिटल का, डिस्पेंसरीज का और कुछ यूनिट्स खड़ा करने में पैसे का जरूरत पड़ेगा, उसमें हम इन्हेंसमेंट करेंगे और हम ज़्यादा रुपया सैंक्शन करेंगे।